नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के महत्वपूर्ण टॉपिक साक्ष्यों की परीक्षा एवं सूचक प्रश्न के विषय में जानकारी देने वाले हैं, जो साक्ष्य अधिनियम की धारा 135 से 143 में प्रावधान किया गया है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप लॉ स्कॉलर हैं तो ये आपके सिलेबस में है और परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण सवालों में से एक है। और यदि आप कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप एडवोकेट हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए कि साक्ष्यों की परीक्षा कैसे होती है। और अगर आप जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं तो फिर ये तो आपके लिए बहुत ही खास है, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि साक्ष्यों की परीक्षा कैसे की जाती है। दोस्तों, ये वीडियो बेहद खास है क्योंकि इस वीडियो को बनाने में विशेष मार्गदर्शन एवं निर्देशन डॉक्टर अशोक कुमार राय का प्राप्त हुआ है, जो फैकल्टी ऑफ डीन है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के और एसोसिएट प्रोफेसर हैं K S Saket PG college Ayodhya के। तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। साक्ष्य अधिनियम का अध्याय 10 धारा 135 से 136 साक्ष्यों की परीक्षा से संबंधित है। धारा 135 के अनुसार साक्ष्यों के पेशकरण उनकी परीक्षा का क्रम क्रमशः सिविल और दंड प्रक्रिया से तत्समय संबंधित विधि और पद्धति द्वारा तथा ऐसी किसी विधि के अभाव में न्यायालय के विवेक द्वारा विनियमित होगा। अतः सर्वप्रथम दीवानी और आपराधिक कार्रवाइयों में जिस प्रकार की विधि और प्रक्रिया साक्ष्य लेने के लिए प्रचलित है, न्यायालय को उसी के अनुसार साक्ष्य लेना चाहिए। साक्ष्यों की परीक्षा करने के क्रम के अंतर्गत दो चीजें हैं। कौन पक्षकार सर्वप्रथम अपने साक्ष्यों की परीक्षा करे, किस क्रम में किसी पक्षकार द्वारा साक्ष्यों की परीक्षा की जाए। यद्यपि न्यायालय अपने विवेक के अनुसार साक्ष्यों के क्रम को नियंत्रित करने का अधिकार रखता है, परंतु वह इस प्रकार के क्रम में बहुत कम हस्तक्षेप करता है। यह मूल रूप से अधिवक्ता का अधिकार है कि वह अपने साक्ष्यों को किस क्रम में पेश करे। किसी पक्षकार के केस को बंद कर देने के पश्चात साक्ष्य देने का अधिकार नहीं है। हिमांशु सिंह सबरवाल बनाम मध्य प्रदेश राज्य के बाद में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने प्रतिपादित किया कि पीठासीन न्यायाधीश को केवल एक दर्शक नहीं होना चाहिए और केवल साक्ष्य अभिलिखित करने वाली मशीन नहीं होना चाहिए, अपितु उसे साक्ष्य एकत्रित करने की प्रक्रिया के दौरान सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए और निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए सभी आवश्यक सुसंगत सामग्री देखनी चाहिए ताकि सत्य की खोज हो सके। रामचंद्र बनाम हरियाणा राज्य के बाद में अभी निर्धारित किया गया कि न्यायाधीश को न तो केवल दर्शक बने रहना चाहिए और न ही साक्ष्य अभिलिखित करने की मशीन, बल्कि बुद्धिमानी पूर्वक विचारण में सक्रिय भाग लेना चाहिए, लेकिन उसे अभियोजक की या प्रतिरक्षा की भूमिका में पहुंचने तक नहीं जाना चाहिए। केवल सत्य को प्रकाश में लाने का कार्य सावधानी पूर्वक करना चाहिए। धारा 136 के अनुसार न्यायालय को साक्ष्य की ग्राह्यता सुनिश्चित करना होता है। अतः जब कोई पक्षकार साक्ष्य देता है तो न्यायालय पूछ सकता है कि यदि अभिकथित तथ्य साबित हो गया तो किस प्रकार सुसंगत होगा। तथ्य सुसंगत होने पर ही साक्ष्य में ग्रहण किया जाएगा। साक्ष्य अधिनियम की धारा 137 के अंतर्गत उन विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं को परिभाषित किया गया है जो न्यायालय में किसी साक्षी का किया जाता है।
इसमें तीन प्रकार की परीक्षाएं हैं। गवाहों की परीक्षा तीन प्रकार की होती है। मुख्य परीक्षा examination in chief, जब किसी साक्षी को परीक्षा उस पक्षकार द्वारा की जाती है जिसने उसे बुलाया है तो ऐसी परीक्षा मुख्य परीक्षा कहलाती है। गवाह से पूछा जाता है कि आप इस घटना के बारे में क्या जानते हैं, घटना के समय आपने क्या देखा, आपने क्या सुना है, इस तरह के प्रश्न किए जाते हैं। प्रति परीक्षा क्रॉस एग्जामिनेशन, जब किसी गवाह की परीक्षा दूसरे पक्षकार द्वारा की जाती है तो प्रति परीक्षा कहलाती है, जिसे जिरह करना भी कहते हैं। इसमें विपक्षी द्वारा ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जो गवाह की विश्वसनीयता को खंडित करते हैं, यहाँ तक कि सूचक प्रश्न भी पूछे जाते हैं। री एग्जामिनेशन पुनः परीक्षा, जब किसी गवाह को दोबारा गवाही के लिए बुलाया जाता है तो यह पुनः परीक्षा है। पुनः परीक्षा में मुख्य परीक्षा और प्रति परीक्षा भी होगी। पुनः परीक्षा किसी बात के स्पष्टीकरण के लिए की जाती है। धारा 138 के अनुसार साक्ष्यों से इस धारा के अंतर्गत मुख्य परीक्षा, प्रति परीक्षा और पुनः परीक्षा का क्रम क्या होगा यह बताया गया है। सबसे पहले मुख्य परीक्षा, उसके बाद प्रति परीक्षा और उसके पश्चात पुनः परीक्षा होती है। यह तीनों परीक्षाएं परीक्षा के अंतर्गत होती हैं। मुख्य परीक्षा में साक्षी को न्यायालय में पहले शपथ दिलाई जाती है, उसका नाम पता लिखा जाता है और उस साक्षी से सारवान तथ्यों की जानकारी हासिल की जाती है। प्रत्येक साक्षी की प्रथम परीक्षा उस व्यक्ति द्वारा होती है जिसने उसे बुलाया है और उसे मुख्य परीक्षा कहते हैं। इसके बाद प्रतिपक्षी द्वारा प्रश्न किए जाते हैं और उसे प्रतिपरीक्षा कहते हैं। यदि प्रतिपरीक्षा के बाद जिस पक्षकार ने साक्षी को बुलाया है वह फिर से कुछ पूछना चाहता है तो उसे पुनः परीक्षा कहते हैं। मुख्य परीक्षा और प्रतिपरीक्षा को सुसंगत तथ्यों से संबंधित होना चाहिए, किंतु प्रतिपरीक्षा का उन तथ्यों तक सीमित रहना आवश्यक नहीं है जिसका साक्षी ने अपनी मुख्य परीक्षा में परिसाक्ष्य दिया है। धारा एक सौ उनतालीस के अनुसार जिस व्यक्ति को केवल कोई दस्तावेज पेश करने के लिए बुलाया गया हो वह साक्षी नहीं होता है और इसलिए उसकी प्रतिपरीक्षा नहीं की जा सकती है। उसकी प्रतिपरीक्षा तभी की जा सकती है जब वह साक्षी की हैसियत से बुलाया गया हो। धारा 140 के अनुसार जो साक्षी किसी पक्षकार के सील का साक्ष्य देने के लिए आता है उसकी मुख्य परीक्षा, प्रतिपरीक्षा तथा पुनः परीक्षा भी की जा सकती है। सूचक प्रश्न। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 141 से 143 में सूचक प्रश्न से संबंधित प्रावधान किया गया है। मुख्य परीक्षा अर्थात साक्षी से बुलाने वाले पक्षकार द्वारा प्रश्न पूछने का उद्देश्य होता है कि साक्षी स्वयं अपने मुंह से सही सही मामले का तथ्य प्रस्तुत कर दे। सुसंगत तथ्यों के बारे में उसे प्रश्न पूछना चाहिए और फिर उसे अपनी जानकारी के अनुसार उत्तर देने की पूर्ण स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। उसे उत्तर के बारे में कोई सुझाव नहीं मिलना चाहिए। धारा 141 के तहत कोई प्रश्न जो उस उत्तर को सुझाता है जिसे पूछने वाला व्यक्ति पाना चाहता है या पाने की आशा रखता है, उसे सूचक प्रश्न कहा जाता है। सामान्यतः सूचक प्रश्न की पहचान यह होती है कि उस प्रश्न में ही उत्तर छिपा होता है, अतः सावधानी पूर्वक यह निर्धारण करना चाहिए कि कोई प्रश्न सूचक प्रश्न है या नहीं। सूचक प्रश्न की परिभाषा धारा 141 में दी गई है, जिसके अनुसार कोई प्रश्न जो उत्तर को सुझाता है जिसे पूछने वाला व्यक्ति पाना चाहता है या पाने की आशा करता है, सूचक प्रश्न कहा जाता है।
धारा 142 के अनुसार सूचक प्रश्न मुख्य परीक्षा में या पुनः परीक्षा में यदि विरोधी पक्षकार द्वारा आक्षेप किया जाता है तो न्यायालय की अनुमति के बिना नहीं पूछा जाना चाहिए। धारा एक के अनुसार सूचक प्रश्न प्रति परीक्षा में पूछे जा सकेंगे। धारा 142 का शीर्षक है सूचक प्रश्न कब नहीं पूछना चाहिए तथा धारा 143 में कहा गया है कि सूचक प्रश्न कब पूछा जा सकेगा। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा एक के अनुसार सूचक प्रश्न प्रति परीक्षा में पूछे जा सकेंगे, परंतु धारा 142 के अंतर्गत सूचक प्रश्न मुख्य परीक्षा एवं पुनः परीक्षा में यदि विरोधी पक्षकार द्वारा आक्षेप करे तो न्यायालय की अनुमति से ही पूछा जा सकता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।